नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके साथ एक और नई सफलता की कहानी साझा करने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके अंदर कुछ बड़ा करने का जज्बा है, जिद है और विश्वास है, तो दुनिया की कोई ताकत आपको अपने मकसद में कामयाब होने से रोक नहीं सकती। परेशानी, डख, निराशा हर व्यक्ति के जीवन में आती है। व्यक्ति को अंदर से तोड़ने की कोशिश करती है, उसे अपने मकसद से दूर धकेलने की कोशिश करती है, लेकिन जीता वही है जो गिरता है, उठता है और लड़ता है, फिर गिरता है, उठता है और लड़ता है, और तब तक लड़ता है जब तक उसे कामयाबी नहीं मिल जाती। आज हम आपको एक ऐसे शख्स की कहानी दिखाएंगे जो इस सदी का सबसे प्रतिभाशाली और क्रांतिकारी व्यक्ति है। आज बात करेंगे दुनिया के सातवें सबसे अमीर व्यक्ति Elon Musk की, जो एक निवेशक, आविष्कारक और व्यवसायी है। यकीन मानिए, इस व्यक्ति की कहानी देखने के बाद आज ही आप अपनी दिनचर्या बदल लेंगे और कामयाबी की राह पर बढ़ते चले जाएंगे। केवल 10 वर्ष की आयु में पहली कमाई। Elon musk का जन्म 28 जून 1971 में साउथ अफ्रीका के प्रिटोरिया में हुआ था। Elon musk जब 10 साल के हुए तभी उनके माता-पिता का तलाक हो गया। Elon musk पिता के साथ रहने लगे, लेकिन पिता के साथ उनका रिलेशन अच्छा नहीं रहा। Elon musk को किताबें पढ़ने का बहुत शौक था। उन्होंने 10 साल की उम्र तक इतनी किताबें पढ़ ली जितनी एक ग्रेजुएट व्यक्ति नहीं पढ़ पाता है। एलोन को कंप्यूटर में बहुत दिलचस्पी थी और यही कारण था कि उन्होंने मात्र 10 साल की उम्र में ही कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सीख ली और केवल 12 साल की उम्र में एक ब्लास्टर नामक वीडियो गेम बना डाली, जिसे उन्होंने $500 में एक कंपनी को बेच दी। कल्पना कीजिए, एक 10 साल का बच्चा जिससे इतनी छोटी सी उम्र में अपनी मां का साथ छूट गया और पिता के साथ भी संबंध अच्छे नहीं थे। इन सब के बावजूद इस बच्चे ने हार नहीं मानी। जिस उम्र में बच्चे माँ बाप से पैसे की जिद करते हैं, उस उम्र में उसने अपनी पहली कमाई कर ली। Elon musk की शिक्षा। एलोन ने अपनी हाई स्कूल की पढ़ाई साउथ अफ्रीका में ही की। एलोन बताते हैं कि साउथ अफ्रीका में स्कूल का एक्सपीरियंस अच्छा नहीं रहा। स्कूल में उन्हें बदमाश बच्चे बहुत परेशान करते थे, उसे मारते पीटते थे। एक बार तो एलोन को उन बदमाश बच्चों ने स्कूल की सीढ़ियों से नीचे धकेल दिया, जिसकी वजह से एलोन को बहुत गहरी चोट आई थी और कुछ दिन तक हॉस्पिटल में ही एडमिट रहे। बचपन की घटना की वजह से एलोन को आज भी सांस लेने में थोड़ी दिक्कत होती है। खैर, जैसे तैसे एलोन ने उस स्कूल में हाई स्कूल तक पढ़ाई की। उसके बाद आगे की पढ़ाई के लिए 17 साल की उम्र में वो कनाडा चले गए और उसके बाद यूएस शिफ्ट हो गए, जहां उन्होंने अपनी ग्रेजुएशन पूरी की। पीएचडी की पढ़ाई मात्र 2 दिन में छोड़ी।
Elon musk अब उन्हें पी एच डी की पढ़ाई करनी थी, जिसके लिए उन्होंने स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में एडमिशन लिया। लेकिन एलोन को आभास हो गया था कि इंटरनेट का जमाना आ चुका है और यही सही वक्त है इंटरनेट का हिस्सा बनने का। एलोन ने दो दिन बाद ही पी एच डी की पढ़ाई छोड़ दी और अपने भाई किम्बल के साथ मिलकर सन उन्नीस सौ पचानवे में अपनी पहली कंपनी जिप टू की शुरुआत की। इस कंपनी के शुरुआती दौर में एलोन ने अपने पिता से फंडिंग ली। उसके बाद कंपनी को और बड़ा करने के लिए उन्होंने एंजल इन्वेस्टर से फंडिंग लेना शुरू किया। कंपनी बड़ी होती गई और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बढ़ते चले गए। एलोन को उस कंपनी का सी ई ओ बनना था, परंतु बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने उनका यह फैसला रिजेक्ट कर दिया। मात्र 28 साल की उम्र में मिलेनिया बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और Elon musk के बीच विवाद होता देख कंपनी को कॉम्पैक, जो कि एक कंप्यूटर बनाने वाली कंपनी है, उसे बेच दिया गया। सन 1999 में इस डील में एलोन को 22 मिलियन डॉलर मिले। सिर्फ 28 साल की उम्र में इतनी बड़ी रकम के मालिक बने थे Elon musk. मस्क चाहते तो इतने पैसे से अपनी सारी जिंदगी आराम से काट सकते थे, परंतु एलोन यहीं नहीं रुके। उनकी मंजिल शायद इससे भी बड़ी थी। पेपाल की शुरुआत की। एलोन ने जो पैसे जिप टू को बेचकर कमाए थे, उस पैसों से उन्होंने दोबारा एक दूसरी कंपनी एक्स डॉट कॉम शुरू की। यह एक ऑनलाइन फाइनेंशियल सर्विस कंपनी थी, जिसे आगे चलकर कन्फिनिटी में मर्ज कर दिया गया, जिसे कुछ समय बाद पेपाल नाम दिया गया। जी हाँ, पेपाल, जो दुनिया की सबसे बड़ी ऑनलाइन फाइनेंशियल सर्विस कंपनी है, जिसका उपयोग हम सभी ऑनलाइन पैसे लेने और ट्रांसफर करने में करते हैं। सन 2002 में पेपाल को ई बे के द्वारा एक्वायर्ड कर लिया गया, जो कि एक बहुत बड़ी ई कॉमर्स कंपनी है। पेपाल के बिकने के बाद Elon musk को यूएस डॉलर एक सौ पैंसठ मिलियन मिले, जो कि Elon musk के लिए अब तक की सबसे बड़ी डील थी। तीसरी कंपनी स्पेस एक्स की शुरुआत। अब आप सोच रहे होंगे कि इतने पैसे मिलने के बाद एलोन ने उस पैसे को कहीं बैंक में फिक्स डिपॉजिट कर दिए होंगे या किसी कंपनी में इन्वेस्ट कर दिए होंगे और आराम की लाइफ जी रहे होंगे। और शायद एलोन की जगह कोई और व्यक्ति होता तो ऐसा ही करता। लेकिन एलोन उन लोगों में से नहीं थे, उनका विजन कुछ और ही था। वो उन लोगों में से थे जो एक दो कामयाबी के बाद चैन से बैठते नहीं हैं, बल्कि एक के बाद दूसरे मकसद की खोज में निकल जाते हैं।
पेपाल बेचने के बाद एलोन ने तीसरी कंपनी की शुरुआत की, जिसे स्पेस एक्स नाम दिया गया। बिना शिक्षा के खुद से रॉकेट बनाया। Elon musk सोचते थे कि मंगल ग्रह पर भी मनुष्य को बसाया जाना चाहिए, वहां भी पेड़ पौधे उगाए जा सकते हैं, वहां भी खेती हो सकती है और मंगल ग्रह पर जाने के लिए रॉकेट की जरूरत होगी। Elon musk रशिया, रूस गए, वहां उन्होंने रॉकेट खरीदने की बात रखी। वहां एक रॉकेट की कीमत आठ मिलियन बताया गया। रॉकेट ज्यादा महंगा होने के कारण डील नहीं हुई। एलोन वापस आ गए। वापस आकर रॉकेट बनाने में लगने वाले रॉ मटेरियल की कैलकुलेशन की। सारी गणना करने के बाद निश्चय किया कि रॉकेट वे खुद ही बनाएंगे। सोचने वाली बात तो ये है कि एलोन ने रॉकेट बनाने के लिए कोई फॉर्मल पढ़ाई नहीं की और यह व्यक्ति रॉकेट बनाने की बात कर रहा है। आपको ये सब पढ़कर एक काल्पनिक कहानी जैसा प्रतीत हो रहा होगा। ये भी ख्याल आ रहा होगा कि ये व्यक्ति पागल हो गया है, इसका दिमाग खराब हो गया है, बिना डिग्री के बिना रॉकेट बनाने की स्कूली शिक्षा के कैसे यह रॉकेट बनाने की सोच रहा है। एलोन की सबसे बड़ी खासियत शायद यही है कि वे पढ़ते ज्यादा है और सिर्फ पढ़ते ही नहीं है, पढ़कर उन बातों को जिंदगी में इम्प्लीमेंट भी करते हैं, अपने द्वारा पढ़े गए बातों का पूरा फायदा लेते हैं। एलोन खुद ही रॉकेट बनाने वाली किताबें पढ़ने लगे। उन्होंने बचपन में ही इतनी किताबें पढ़ डाली जितनी कोई सोच भी नहीं सकता। दस साल की उम्र में खुद से कंप्यूटर प्रोग्रामिंग सीखी और अब रॉकेट बनाने के लिए खुद से किताबें पढ़ना शुरू कर दिया। एलोन ने स्पेस एक्स की शुरुआत की। इस कंपनी को शुरू करने का Elon musk का उद्देश्य था मंगल ग्रह पर जाकर जीवन की खोज करना और फिर ऐसे रॉकेट का निर्माण करना जो सस्ता हो और लोगों को पृथ्वी से मंगल ग्रह तक ले जाए और वापस लाए। जिस तरह से आज हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचने के लिए किसी यातायात परिवहन का उपयोग करते हैं, अंतरिक्ष को लेकर Elon musk की सोच भी उसी तरह थी कि अंतरिक्ष यात्री परिवहन का निर्माण करूंगा जिससे लोग अंतरिक्ष में जाएंगे, वहां घूमेंगे, फिर वापस धरती पर आ जाएंगे। एलोन ने एक इंटरव्यू में कहा है कि वे 2040 लगभग अस्सी हजार लोगों की आबादी मंगल ग्रह पर बसा देंगे। उनका यही कॉन्फिडेंट उन्हें बाकी लोगों से अलग करता है और बताता है कि एलोन दुनिया के कितने बड़े क्रांतिकारी व्यक्ति है। नासा से 1.5 मिलियन का प्रोजेक्ट मिला।
2002 में एलोन ने spacex की स्थापना की और रॉकेट बनाना शुरू किया। एलोन को इसमें कामयाबी ऐसे ही नहीं मिली। पहली रॉकेट लॉन्च करते ही रॉकेट में आग लग गई, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। एलोन ने दोबारा कोशिश की और दूसरी बार रॉकेट स्पेस में भेजी। इस बार भी रॉकेट ऑर्बिट में लैंड करने में असफल रही। एलोन के पैसे खत्म होते जा रहे थे और अब तक दो बार असफल हो चुके थे, लेकिन उन्होंने कहा फिर से कोशिश करूंगा और उन्होंने तीसरी बार रॉकेट लॉन्च किया। रॉकेट स्पेस में गई, लेकिन फिर से ऑर्बिट तक पहुंचने में असफल रही। अब तक एलोन के पेपाल को बेचकर कमाए सारे पैसे खत्म हो चुके थे। इतने में तो बड़े से बड़ा व्यक्ति भी टूटकर बिखर जाता है। हिम्मत जवाब दे जाती है, कहीं जाकर डूब मरने की बातें मन में आने लगती है, लेकिन Elon musk अलग ही व्यक्ति है। वे बैठकर रोए नहीं, उन्होंने कहा कि मैं फिर से कोशिश करूंगा। उन्होंने चौथी बार रॉकेट को अंतरिक्ष में भेजा, लेकिन इस बार रॉकेट ऑर्बिट में प्रवेश कर गई और इसके साथ साथ नासा ने 1.5 बिलियन का कॉन्ट्रैक्ट भी दिया। एलोन ने एक के बाद एक सफलता हासिल की, लेकिन दिक्कतें भी बहुत आई। बावजूद इसके उन्होंने हार नहीं मानी। एलोन ने अब तक जिप टू की स्थापना की, एक्स डॉट कॉम की स्थापना की, जो आगे चलकर पेपाल बनी। फिर उन्होंने spacex की स्थापना की। एक के बाद एक आविष्कार करते जा रहे थे और सफल होते जा रहे थे। इलेक्ट्रिक गाड़ी बनाने वाली कंपनी tesla में एंट्री। एलोन ने अगला अनाउंसमेंट किया कि अब वे बिजली से चलने वाली गाड़ी बनाएंगे। जी हाँ, अब तक गाड़ियां पेट्रोल या डीजल से चलती आ रही थी, जिसकी कॉस्ट ज़्यादा थी और पेट्रोल से वातावरण भी प्रदूषित होती थी। अब एलोन tesla मोटर कंपनी में घुस गए और उन्हें वहां सीईओ की पोजीशन मिल गई और अब वे इलेक्ट्रिक वाहन बनाने लगे। शुरुआत में इसमें भी उन्हें बहुत दिक्कतें आई। इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाने में बहुत ज़्यादा कॉस्ट आने लगी, गाड़ियां महंगी होने के कारण बिकती नहीं थी। लेकिन धीरे धीरे उन्होंने उस कॉस्ट पर भी काबू पाया, जिससे इलेक्ट्रिक कार की मार्केट में बड़ी मात्रा में डिमांड होने लगी। तो ये थी दुनिया के उस व्यक्ति की कहानी जो आपको एक नई दिशा देती है और यह बताती है कि जिंदगी में कुछ भी असंभव नहीं है। खुद पर विश्वास हो, दृढ़ शक्ति और अपने काम में लगन हो तो इंसान बिना किसी के सहायता से कुछ भी कर सकता है। दोस्तों, आपको हमारी ये नई सफलताओं की कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं और साथ ही वीडियो को लाइक और Skyway Classes चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।